कि नमस्कार दोस्तों मैं रतन सिंग मेरा यूटूब चैनल जैकिसान एच्पी आप सभी दोस्तों का स्वागत है दोस्तों आज मैं आपके साथ एक ऐसे पौधे की बात करूंगा जिस पेड को हम काटने वाले थे और मैंने इसे काटने की कोशिश भी की पर पापाजी ने बोला कि इसे ग्राफ्ट कर लो तो मेरे दिमाग मैं चलो मैं कर लेता हूं और जब इसे हमने काटा तो इसे ध्राट से काटा था और चैन से काटा था और काटने वाद जो नहीं टेहनिया उगी इसमें उसके वाद हमने उ यह बड़ा दाना है और बहुत टैस्टी भी और बहुत पानी भी है बहुत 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 ज़्यादा रस है इसमें और इसमें स्टार क्रिम्सन है पेखम है रैडवारलेट है कश्मीरी नाख्य है और यह कैंथ है तो आज हम इसकी मैं आपको ग्राफ्टिंग बताऊँगा और हमने इसे किस तरह काम किया था और यह भी बताएंगे आज चौती साल है तो इसमें आज जो फ्रूट आया है और इसकी ग्राफ्टिंग जिस तरह से इसने अपने आपको कवर किया है तो मैं भी ओ भी बताऊँग तो दोस्तो जो इसके कट थे वो बहुत मोटे थे और पावर चैन से काटे हुए और ये टेहनी लगभग आगे 15-20 फूट आगे लंबी थी जहां से हमने काटा है और मैं आपको दिखाऊंगा उसे दोस्तो ये इसमें जो है लाल नाश्पती स्टार क्रिमसन है और इसके तीन-चार कलमें इसकी लगी हुए है उसके बाद ये कैंथ है और ये रेडवार लेट है और इसमें ये रेडवार लेट है और दोस्तो ये है कश्मीरी नाखे जिसे हम कश्मीरी नाखे बोलते है कश्मीर में बहुत होती है और मीठी भी होती खाने के लिए इसका एक फ्रूट निकाल लेता हो मैं दोस्तु ये है कश्मीरी नाखें ये कश्मीरी नाखें हैं इसका टेस्ट भी थोड़ा सा सक्त होता है पर ये बाद में काफी अच्छी अच्छी उति हने के लिए कश्मीरी नाखें बोलते हैं उसे और जो मेरे मितर हमारे मितर चड़े हुए है उपर ये अभी पैखम ये पेड से अभी फैखम का रहे हैं उपर यहां पर कलम मैंने पैखम के लगा गाई अब मैं पेड पर चड़ के मैं आपके कट बताता हूं कि इसमें कट जो थे और कितने मोटे थे दोस्तों यह जो दाजू है अपने यह हमारे जो पैखम थे पैखम नकाल रहा है इस साइड जो है टेहनी में पैखम लगाया हुए और यह राड वाल लेट है और दोस्तों यह इसके कट है यहां कट लगाया हुआ था और पावर चेंट से काटा था इसको और यह कवर कर दिया इसने अपने आपको यहां भी कट था और यह यहां पर ग्राफ्ट हुआ इसको टॉप वर्क किया गया है यहां से यहां पर ग्राफ्ट किया है और यह है स्टार क्रिम्सन यह स्टार क्रिम्सन लगा हुआ है और यह कट आप देख सकते है इसके जो कट थे और कितने मोटे मोटे कट थे और उसकी ग्राफ्टिंग भी आप देख सकते हैं, यह ग्राफ्टिंग है, यह जब कट मारने के बाद इसे छोड़ दिया गया, और इसमें नए शूट फटे, और उसकी अगली साल फिर इस पर ग्राफ्ट किया गया, और यह आप देख सकते हैं, यह ग्राफ्ट कियो है, यह अपने मोठा मोठा कट है इसमें और यह नाश्पती फिर भी अपने आपको इसने अपने आपको कवर दिया कवर कर लिया बड़े जख्मों को यह आप साइड का हम काफी हाइट पर पहुंच चुके हैं और इसका कट लगवग आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह कितनी मोठी टहनी थी इसका कट जो लगाया और उस वक्त एक बार पेस्ट लगाया पेस्ट लगाने कवाद इससे कुछ नहीं किया है और इसकी जो टहनिय यह क्या आई यहां आप देख सकते हैं इसने कितना कवर कर दे aja पने आपको और इसमें बहुत अच्छा फूरूट आ ब्लार्फिश हाल पर यहां बहुत कम था इस बार कफी मई आ है इसमें और यह देख सकते हैं कितना बड़ा जख्म और इसमें नए और ये ग्राफ्ट की विए से ब्राच ग्राफ्टिंग इसमें रेडवार्ड लेट भी है स्टार क्रिमसन भी है और पैक्खम भी है और कश्मीरी नाखे भी है मैं और हाइट जाके आपको बताता हूँ दोस्तों ये पेड़ के उपर का हिस्सा है और जखम लगवग पूरा हो चुका है और ये इसके ग्राफ्टिंग है ये नाश्वत्ते भी स्टार क्रिमसन है इसमें रेस्टिंग बहुत ज़ादा आई हुई यहाँ पर क्योंकि यहाँ शायद मुझे लग रहा है एक तो बड़ा पेड़ था और स्प्रे ढंग से नहीं हुई और ये है इसके बड़े जखम और ये इसका ग्राफ्टिंग पॉइंट है तो दोस्तों आपके पास भी अगर नाशपती के बड़े बेड़े पेड़ हैं और जो आपको लगता है बेकार है तो आप इसी तरह एक साल पहली साल उसे काट करके उसके रहने दें और उसमें जो नए शूट फटेगा उसमें फिर आपने ब्राज ग्राफ्टिंग करनी है और यह बहुत शांदार पेड़ बना हुआ अब इसकी सारी ग्राफ्टिंग बड़े बड़े जखम आप देख सकते हैं कितने हैं वह कितने बड़े जखम है और अब नाशपतिया बहुत अच्छी लिगी हुए है इसको हमने पहली साल जब काटा था तो मेरी पापाजी का इरादा था कि टौप बरकरम और मैंने यही कहा था कि इसे हम काड़ देते हैं यहां बहुत सारे पेड़ आएंगे तो उन्होंने मना कर दिया और फिर इसको मैंने पावर चैनल और द्राट से काटा और इसके वाद जब इसमें नहीं टहनियां आई यह सारे नहीं शाखां आई और उस पर फिर ग्राफ्ट किया गया और यह टी ग्राफ्ट थी और ये सारी मैंने जो किय थी ये tea graft थी tongue grafting नहीं की थी उस वक्त मैंने ये सारा tea grafting पर ही था और tea graft ने भी अपने आपको पूरा cover कर लिया है और ये बड़े बड़े जखम तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा जखम है और इसने अपने आपको cover कर लिया मुझे नहीं लगता है कि ये खड़ाव होने वाला है ये चल पड़ा है और इसकी growth भी बहुत ज़ादा है ये लगभग काफी height तक पहुंच चुका है दोस्तों इसकी जो नीचे मोटाई है लगभग लगभग इसकी मोटाई आप देख सकते हैं कितनी ज़ादा मोटा है और जो इसके हमने कट्र लगा करके हमने इसे टॉबर्ग किया और इसकी जो बुराच आई हुई है अब ये पूरा नया plant बन चुका है और नई growth है और नया इसमें नई शाखाएं आ चुकी है अब ये पुरी तरह मुझे लगता है कई सालों के लिए है और दोस्तों इसकी जो महनत है हमने सिर्फ यही किया इसे एक बार टॉब ग्राफ्ट किया टॉब ग्राफ्ट करने के बाद एक साल प्रूनिंग हुई और इस साल प्रूनिंग हुई अब इसको हमें हर साल प्रूनिंग करते रहना पड़ेगा और पौदे में काफी जान आ चुकी है तो दोस्तों मेरी वीडियो को अंद तक देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धिन्यवाद मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार झाल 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 झाल